Hello everyone, welcome to the channel guys. आज फिर से एक बार हम लोग खेल रहे हैं एक नया वाला गेम जिसका नाम है Stranded : Mysteries Of Time. वैसे अगर आपने इसका पहला वाला वीडियो देखा होगा जो मेरे चैनल पे अपलोडेड है तो आपको पता चल जाएगा कि इससे पहले भी हमने इस नाम का गेम खेला है, लेकिन वो गेम इसका फर्स्ट पार्ट है और ये उसका सेकंड पार्ट है। आ, लेकिन गेम स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि ये भले ही उसका सेकंड पार्ट हो लेकिन स्टोरी उसमें इसमें कंटिन्यू नहीं होती है। इसमें एक नई स्टोरी है, बस थोड़ा सा गेम प्ले इसमें थोड़ा सेम होने वाला है पहले गेम जैसा, बाकी कुछ सेम नहीं है। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। ऑल राइट, एपिसोड 1, ओके देखते हैं। My name is doctor Alex Howells and I need your help. Okay, I am probably the last person you expected to see, but before you say anything I need to tell you my story. All right, it all started one night at the research facility. Okay, तो कहानी शुरू होती है और हम हैं जंगल में। हाँ, व्हाट्स दैट नॉइस? ओ तेरी आवाज़ कहाँ से आ रही है? Sounds like something is heading this way. कुछ इस तरफ आ रहा है। हाँ मुझे दिख रहा है कुछ। I think getting out of here would be a good idea. ओ तेरी भाई, यहाँ पे तो डायनासोर आ गया गाइस। पिछले वाले गेम में जानवर थे, सुअर और इधर उधर के छोटे मोटे सांप वाप थे भाई, यहाँ तो डायरेक्ट डायनासोर आ गया। मुझे लगता है इसमें काफ़ी मज़ा आने वाला है, लेकिन हमको भाग कर जाना कहाँ है यार, ये तो नहीं पता मुझे। अ, पर ठीक है, भागते रहते हैं, शायद कहीं ना कहीं पहुंच जाएंगे। अरे तेरी, ये तो पास आ रहा है यार। ओके, थोड़ा तेज भागना पड़ेगा। ऑल राइट, भागो भागो भागो। ओ तेरी भाई, यहाँ पे तो ज़मीन ही ख़त्म हो गई यार, और ये इसने हमको खा लिया। ओके, तो ये हम सपना देख रहे थे गाइस। जैसे कि आपको पहले गेम में भी अगर याद हो तो उसमें भी गेम एक सपने से ही शुरू होता है, तो यहाँ भी एक सपने से ही शुरू हो रहा है, लेकिन उस सपने का गेम के एंडिंग से बहुत बड़ा रिलेशन होता है। तो यहाँ पे कहीं हमको स्पॉइलर तो नहीं मिल गए एंडिंग के, क्या पता यार, पर इसमें भी कोई एक सपना दिखाया है, तो देखते हैं अभी इसका एंडिंग में उससे रिलेशन कुछ होगा कि नहीं। तो अभी पढ़ते हैं यहाँ पे। Wow, that was one strange dream. Okay, और कुछ अजीब सपना था। हाँ, what's that commotion outside, find out what's going on outside. अच्छा तो चलो भाई, you have a task, press the left soft key and move to task tab to find out what you need. Okay okay, तो यहाँ पे पिछले वाले गेम की तरह यहाँ पे टास्क है, find out what's going on outside. ठीक है भाई, तो यहाँ पे हमको बाहर जाना है और देखना है कि क्या हो रहा है। तो चलो भाई, वैसे ये कहाँ है वैसे ये जगह, इसने क्या बोला था, कोई रिसर्च फैसिलिटी बोला था ना शायद। हाँ, यहाँ पे एक रिसर्च फैसिलिटी बनाई है इन लोगों ने, और वहाँ पे हम लोग शायद कोई डॉक्टर है, क्योंकि शुरुआत में कोई डॉक्टर का ही नाम आया था ना, एलेक्स कुछ, तो शायद वो हमारा ही नाम है ऐसा मुझे लग रहा है। और यहाँ पे क्या है और चीज़ें, रुको मुझे पहले देखने दो।
एक मिलिट्री वाला बंदा खड़ा हुआ है, इससे बात करूँ क्या? Sorry I am busy right now. अरे देखो भाई क्या कर रहा है भाई, खड़ा ही तो है बस, इसमें क्या बिजी है पता नहीं। आजकल के लोग बहुत रूड हो गए हैं गाइस। ठीक है कोई बात नहीं, उससे बात नहीं करेंगे। यहाँ पे एक कन्या दिख रही है, इनसे बात करते हैं। Hey Grace, what's the commotion? Alex, there you are. Rumour has it that there's some important cargo being shipped in for analysis. Cargo? What cargo? I am as clueless as you are, Alex, but General Thorne is expecting you in his new office. It's just north of here. Okay, नया task. Check your inventory by pressing the left soft key. If you get lost, your map is displayed under the map tab. All right. तो यहाँ पे कोई जनरल थॉर्न नाम के बंदे को मिलना है। उससे पहले यहाँ के ये जो सज्जन साइंटिस्ट हैं इनसे बात करके देखते हैं ये लोग बात करेंगे या नहीं। Do you know what it is they are delivering? अरे नहीं अंकल, मुझे कैसे पता होगा, <laughs> मैं तो अभी नींद से उठा हूँ। The guards are on their best behaviour today. The cargo must be important. Okay, तो कुछ बढ़िया सामान यहाँ पे आने वाला है, लेकिन उससे पहले हमको यहाँ पे जनरल से मिलना है। लेकिन उससे पहले ये यहाँ पे इसकी सिर की बत्ती क्यों जल रही है, इससे बात करते हैं। Seems to be an awful lot of commotion ये ए अच्छा, ये इनका पता नहीं यार, बोलने का तरीका मुझे समझ नहीं आता कभी कभी। I guess you are probably busy right now, but be sure to check out our new projects. The garden is to the south of here and the aquarium is to the east of the facility. You should speak to the scientists there. I am sure if you help them finish their uh, collections, uh, they will have a reward for you. You already know Lorraine, the marine biologist, right? Okay, तो गार्डनर और लोरेन से भी बात करनी है। और यहाँ पे बढ़िया चिड़िया उड़ के जा रही है। अच्छा है, चलो भाई, इस गेम का डिज़ाइन थोड़ा सा अलग है पिछले वाले के से, आ, लेकिन काफ़ी चीज़ें सिमिलर भी है, जैसे कि ये पेड़। ओके, तो अब जनरल थॉर्न से मिलना है, तो उन्होंने उसने नॉर्थ कहा था, तो भाई मैप में देख लेते हैं नॉर्थ डायरेक्शन। ओके, यहाँ पर अभी हम लोग हैं और ओ यहाँ से आगे ही है भाई थॉर्न का ऑफिस। चलो भाई चलते हैं। ओके, नॉर्थ वेस्ट फैसिलिटी, और यहाँ जाके देखते हैं पहले। मुझे तो लग रहा है यही होगा। हाँ, यहाँ पे बड़ा सितारा बना हुआ है, तो मुझे लग रहा है यही होना चाहिए भाई। Go right ahead, General Thorne is expected. हाँ भाई यही है, चलो भाई देखते हैं। ओके, यहाँ पे ये कोई आर्मी जनरल है। ओके, इसने बिठाई है यहाँ पे facility. So you finally made it doctor Howells. हाँ भाई, अपना ही नाम है डॉक्टर, अपन डॉक्टर है यार, लेकिन ये आर्मी वाला बंदा लग रहा है देखने से अपना कैरेक्टर, लेकिन शायद ये है डॉक्टर है। I trust your research is going better than your punctuality. Okay, क्या मैं लेट हो गया यहाँ पे आते हुए? शायद हो गया। Cut to the chase Thorne, what do you want? We have some special cargo being shipped in tonight. Your expertise is required. Head to the docks for its reception. Uh, I am not sure I can fit this into my research schedule. From now on, this is to be your only focus. Get going. Okay. ये जनरल थोड़ा सा रूड है मेरे ख्याल से, और हीरो और इस जनरल के बीच के रिलेशंस कुछ मुझे ठीक नहीं लग रहे, क्योंकि ये मतलब इतने प्यार से तो बात नहीं कर रहे थे। ठीक है, लेकिन हमें क्या लेना देना यार, हमको जो काम बताया है वो करते हैं हम लोग। तो इसने बोला था कि पहले गार्डनर से मिलना है, है ना। यहाँ पे इस बंदे ने कहा था हमसे, ये देखो स्पीक टू द गार्डनर, और ये टास्क पहले मिला था तो इसको पूरा करेंगे। तो मैप में देखते हैं भाई गार्डन कहाँ है। ओके एक सेकंड, गार्डन आया था भाई। ऑल राइट, सब एक ही लाइन में है क्या भाई यहाँ पे? <laughs> अभी यहाँ पे ये सीधे सीधे जाने पे शायद आ जाएगा। ये रहा। ओके, ये गार्डनर लगता है, इससे बात करते हैं। Good day, I am the new facility gardener. I plant seeds, sell shovels and provide trees to chop down for wood. Should you need any, if you find any exotic seeds, be sure to bring them to me. I pay in green green fingers money, get it? <laughs> Okay, काफ़ी बढ़िया जोक था। यहाँ पे इसके पास एक शॉवेल है, शायद मुझे खरीद लेनी चाहिए क्योंकि शायद काम आ सकता है, तो खरीद लेते हैं भाई। ऑल राइट, चलो अब ये लोरेन नाम की जो बंदी है उससे मिलते हैं जाके। कहाँ मिलेगी, कहाँ मिलेगी? रुको एक सेकंड, मुझे मैप देखना पड़ेगा वापस। ऑल राइट, इसने बोला था कि वो अक्वेरियम के पास है, तो यहाँ पे अक्वेरियम कहाँ है? ओके ओके, दिखा था मुझे। ऑल राइट, ये रहा अक्वेरियम। चलो भाई अक्वेरियम की तरफ चलते हैं। ऑल राइट, अगर आप लोग ध्यान दे रहे होंगे तो इस गेम में थोड़ा एरिया मुझे ज़्यादा बड़ा लग रहा है और पहले से खुला हुआ है ये पूरा एरिया। अपन ने जो पुराना वाला गेम खेला था, मतलब इससे पहले वाला फर्स्ट पार्ट, उसमें थोड़े से एरिया मतलब पहले खुले नहीं थे अच्छे से, छोटे छोटे एरियाज थे एक तो, और कम एरियाज थे। यहाँ पे भाई एरिया ज़्यादा है और मेरे ख्याल से ये गेम थोड़ा बड़ा भी हो सकता है पिछले वाले से। ठीक है, कोई बात नहीं, जितना बड़ा होगा उतना ज़्यादा मज़ा आएगा गेम में। और यहाँ पे मुझे लग रहा है कि यही है एक्वेरियम। ऑल राइट, तो अंदर चलते हैं और ये है क्या लोरेन? यही लड़की लग रही है भाई यहाँ तो, इससे बात करते हैं। Hi Alex, it's nice to see you, I thought you would have visited me sooner. Okay भाई वो लड़की है, लेकिन मैं <laughs> ऐसी आवाज़ में पढ़ रहा हूँ, ऐसा लग रहा है कोई दमदार लड़का होगा। पर ठीक है गाइस, अब मेरी आवाज़ लड़कों वाली है तो मैं क्या कर सकता हूँ। ये sorry Lorraine, things have been busy. You look well though as always. How are the fish? Non-existent. Our resident fisherman has been ill, so we have no specimen to study. You remember how this place works, right? If you catch a fish, you can give it to me in exchange for cash. We sell bait too. Here, as your fisherman is ill, you may as well take this. Okay. तो अपने को एक फिशिंग रॉड मिल गया है और बेट मिल गया है, बिल्कुल पिछले गेम की तरह भाई। ठीक है, approach deep water and press five to cast your fishing line. Fish bite, be careful not to reel in when the line. हाँ हाँ भाई, तो गेम प्ले मतलब पिछले वाले जैसे ही है, पिछले गेम जैसा ही। If you want to, if you want more bait you will have to pay. All right, नहीं और नहीं चाहिए दीदी, आपने जितना दिया बहुत बढ़िया था। अब गाइज ये जनरल का काम करते हैं और uh, हम जाते हैं डॉक्स में। डॉक्स कहाँ है वैसे, वो भी मुझे थोड़ा मैप में देखना पड़ेगा। ओके, यहाँ पे docks, east docks, aquarium docks. Okay, कितने डॉक्स है भाई यहाँ पे? वेस्ट डॉक्स, ओके यहाँ पे तीन तीन डॉक्स है गाइस, तो पहले ईस्ट वाले में जाते हैं।
ऑल राइट, यहाँ पे क्या है देखते हैं। क्या यहाँ पे आने वाला है सामान? नहीं, मुझे तो नहीं लग रहा, क्योंकि यहाँ पे कोई इंसान नहीं दिखाई दे रहा है मुझे। हाँ, यहाँ कुछ नहीं होगा मेरे ख्याल से। एक काम करते हैं, हम लोग आगे जाते हैं। ऑल राइट, ये है वेस्ट डॉक्स। ऑल राइट, यहाँ पे एक साइंटिस्ट खड़ा हुआ है, इससे बात करेंगे। हाँ, you must be doctor Howells, they are just moved the cargo inside, the professor has been taken to the labs. All right, तो कार्गो अभी अंदर ले जाया गया है और कोई प्रोफेसर की बात कर रहा है ये। और कौन है professor? Yeah, he is the guy that owns whatever it is we delivered today. All right, किसी प्रोफेसर का सामान है वो जो आया है। I heard he was here for treatment. Why, what's the matter with him? I don't know, but I think that's where you come in. I would give you access to the cargo, but I seem to have lost my security key card. Could you find out if the professor's seen it? He will be in the labs in the northeast of the facility. Okay, तो हमको नया टास्क मिल गया है गाइज। और एक सेकंड रुको यार, ये बक्से मेरे ख्याल से हम तोड़ सकते हैं। हाँ, अरे वाह यार, इसमें तो लात मार के तोड़ सकते हैं, बढ़िया है। इसमें कुल्हाड़ी वगैरह की ज़रूरत नहीं है पिछले गेम की तरह। ओके, लेकिन उन बक्सों में से कुछ निकला नहीं। ओके, अभी हमको जाना है प्रोफेसर के पास, और वो उसने कहा था कि नॉर्थ ईस्ट में है, लेकिन पहले ये डब्बा फोड़ते हैं हम लोग। हो गया, इसमें से कुछ भी नहीं निकला यार। ये खोखले डब्बे क्यों रखे हुए हैं पता नहीं यहाँ पे। ओके, ईस्ट फैसिलिटी है ये। एक और बार मैप देखना पड़ेगा गाइस, ये जगह बहुत भूल भुलैया वाली है। हम यहाँ पे हैं एक्वेरियम के पास। लेबोरेटरीज हमारे आगे ही है। हमेशा मेरे आगे चीज़ होती है तभी मैं मैप खोलता हूँ, पता नहीं भाई। ओके, हम लोग आ गए शायद। It's starting to get dark. All right, यहाँ पे रात भी होती है अपने आप। पिछले वाले गेम में अपने आप रात नहीं होती थी, वहाँ पे जंगल में बस अंधेरा रहता था, बाकी मतलब पूरा दिन का ही माहौल था। यहाँ पे भाई अपने आप रात भी होती है, बढ़िया है। ओके, ये बंदा मुझे लग रहा है यहाँ पे प्रोफेसर, इससे बात करते हैं। हाँ, you must be the young doctor Howells I have heard so much about. Yes I yes and you must be the professor. Okay, professor Victor Van Stralin at your service. उम्मीद कर रहा हूँ गाइस कि मैंने सही पढ़ा हो। आगे बढ़ते हैं। So what exactly can I do for you professor? Okay, it seems I have experienced some unforeseen side effects of my travel. Okay, ये बंदा कहीं से ट्रैवल करके आया है और उससे इसको कोई साइड इफेक्ट्स हुए हैं। अच्छा, I see. So where exactly have you come from? The question is not where but when. Okay, यहाँ पे गाइस थोड़ा सा मुझे कुछ गड़बड़ लग रही है। Take this key card and head to the warehouse and all shall become clear.
ओके, तो यहाँ पे हमको की कार्ड इन्होंने दे दिया है और कहा है कि वेयर हाउस में जाओ। और जब हमने इनसे पूछा कि आप कहाँ से आए हैं ट्रैवल करके, तो ये कह रहा है कि कहाँ नहीं, कहो कि कब से आए हैं। मतलब मुझे कुछ टाइम ट्रैवल का सीन लग रहा है यहाँ पे, देख लेते हैं। ओके, जल्दी से यहाँ पे दौड़ लगाते हैं और हम पहुँच जाएंगे यहाँ पे वेयर हाउस के पास। ओके, एक बार मैं देख लूँ वेयर हाउस है किधर भाई, दौड़ा तो जा रहा हूँ। ऑल राइट भाई, हम लोग वेयर हाउस के पास ही है बिल्कुल। ये कैसा कोइंसिडेंस है यार। ओके, पर ठीक है यार, अपने फ़ायदे का ही कोइंसिडेंस है। तो जल्दी से वेयर हाउस के अंदर घुस जाएंगे। Exploring your environment is important. If you approach something and an icon appears in the top of the left of the screen, you can interact with it by pressing 5 or 5. Uh, look around for interesting, uh, interactive objects. All right, ठीक है, अंदर चलते हैं। The key card worked. Let's see what all the fuss is about. Okay, let's go. All right भाई, वेयर हाउस यहाँ पे। ओ शिट भाई, ये तो कोई टाइम मशीन ही लग रही है। <laughs> Uh, this is a restricted area. Stand clear. Restricted. I did a pretty good job of getting in here. I will be back, and uh, when I do, I expect you to let me take a closer look at whatever this is. Okay, तो हम देख कर आ गए हैं और मुझे तो पक्का लग रहा है गाइस कि वो एक टाइम मशीन है। और ये देखो, देखो अपने जो स्क्रीन का लेआउट भी है ना, वो मुझे थोड़ा ऐसा टाइम, टाइम जैसा लग रहा है, पता नहीं। What is that thing? It's a time machine my boy. हाँ, बोला था ना भाई, टाइम मशीन ही है। It's how I got here. Okay, तो भाई ये बंदा टाइम ट्रैवल कर सकता है। I think you have spent too long cooped up inside of it, if that's what you think. Okay, तो अपना हीरो इसको पागल बुढ़ाऊ समझ रहा है, जो कि पहली बार में हर कोई समझेगा क्योंकि ये बातें ही ऐसी कर रहा है। पर ठीक है, पढ़ते हैं आगे। It must be hard for you to believe, but perhaps diagnosing my illness will convince you otherwise. Okay, तो इसको टाइम ट्रैवल करते करते कोई बीमारी हुई है। Fine, let me run some diagnostics. All right, देख लेते हैं भाई क्या बीमारी हुई है इन अंकल को। ओके, ये कंप्यूटर पे कुछ कर भी रहा है कि बस इधर उधर घूम रहा है भाई? पर ठीक है, जो भी किया इसने, देखते हैं क्या किया। I have never seen anything like this before. There seems to have been some mutation of your DNA at a molecular level. All right, तो इसके डीएनए में म्यूटेशन हो गया है, आ, जिसका मतलब मैं समझ रहा हूँ कि मतलब कोई बीमारी हुई है, बस इससे ज़्यादा मेरे को नहीं समझ आ रहा। You are rapidly ageing. Okay okay okay, मतलब ये बहुत जल्दी बूढ़ा हो रहा है। Could time travel do this? I guess, but I can't make sense of this results. Okay, as I always say, a well-rested brain is an efficient brain. You should take some rest. Maybe your head will be clearer in the morning. Okay.
तो भाई अपने को बोल रहे हैं जाके सो जाओ तो ज़्यादा समझ में आएगा दूसरी सुबह, कल सुबह। तो इस प्रोफेसर को कोई बीमारी हुई है टाइम में ट्रैवल करते करते, जिसके वजह से इसकी उम्र बहुत जल्दी जल्दी बढ़ रही है, और शायद हमें उसके लिए दवाई बनानी है या उसको ठीक करना है, पता नहीं। फ़िलहाल तो हमको कहा है भाई जाके सो जाओ, तो हम चलते हैं अपने बिस्तर के तरफ और जल्दी से जाके सोते हैं। हो गए, ये रास्ता कहाँ है एक बार देख लेना चाहिए। हो गए, अरे भाई <laughs> ये क्या हो रहा है गाइज, ये तो हर बार बहुत ज़्यादा कोइंसिडेंस हो रहा है। हमको जहाँ जाना होता है हम वहाँ पे चले जाते हैं और फिर मैं मैप चेक करता हूँ। देखो यहाँ पे हमारा एरिया है सोने का और मैं यहीं पे आके मैप चेक कर रहा था, पता नहीं यार क्या हो रहा है, ये काफ़ी अजीब है। अ, पर ठीक है गाइज, यहाँ पर हम पहुँच गए हैं और अंदर चलते हैं और जल्दी से सोते हैं। और ये एक चीज़ मेरे को आपको बतानी थी कि इसमें जो गेम है वो अपने आप सेव नहीं होता है, या होता भी है पता नहीं, पर इसमें एक चीज़ है कि इसमें सोने से गेम ज़रूर सेव हो जाता है और अपनी हेल्थ भी वापस रिकवर हो जाती है। ये एक बढ़िया चीज़ है, माइनक्राफ्ट जैसा बिल्कुल। Using your bed saves your game, restores your health and shifts the clock forward twelve hours. This is useful if you need to go somewhere at a different time of day. Okay ठीक है भाई, तो यहाँ पे गेम सेव हो गया और ये एपिसोड टू। ऑल राइट, उठ जा भाई, कितना सोएगा। ओके क्रैश, क्या हुआ है यहाँ पे? हाँ, व्हाट वाज दैट? ओके कुछ आवाज़ आई मेरे ख्याल से गाइस, और ये आवाज़ कहाँ से आई है चलो जाके देखते हैं। पहले यार इसमें ये लोग दौड़ने वाला फीचर क्यों नहीं डालते पता नहीं, ये बहुत स्लो स्लो चलता है यार। क्रैश, फिर से एक और आवाज़। ओके कहीं यहाँ पे वो डायनासोर तो नहीं आ गया भाई, वो काफ़ी बड़ा वाला डायनासोर था। Sounded like it came from the warehouse. Okay warehouse, भाई टाइम मशीन के साथ कोई छेड़छाड़ कर रहा है मेरे ख्याल से। रुक जाओ, जल्दी से दौड़ लगाते हैं टाइम मशीन के यहाँ पे और देखते हैं कि भाई कौन है जिसको रातों को नींद नहीं आ रही है और समय के साथ छेड़छाड़ करने की उसके अंदर, अ, चुल मच रही है। चलो देखते हैं। ओके यहाँ पे आ, ओ ये गार्ड को किसी ने ठिकाने लगा दिया है दोनों, और मशीन यहाँ पे खुली पड़ी है। The guards, all right, task completed. Looks like someone has sabotaged the machine too. I would better tell the professor. All right, यहाँ पे प्रोफेसर के लैबोरेटरी में जाके प्रोफेसर को खबर देनी है कि उनकी टाइम मशीन के साथ कोई छेड़छाड़ करना चाहता है, तो वो हम करेंगे, लेकिन गाइज, वो अगले एपिसोड में करेंगे। इस एपिसोड को हम यहीं पे रोकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।